हलो टेक लीडर्स आजकल रॉबर्ट वेक्यूम क्लीनर्स फुल डिमांड में हैं और अब ये टेकनलोजी रेलाइबल हो चुकी है तो स्मार्ट होम के लिए इसमें इन्वेस्ट करने का सही टाइम आ गया है जी हां दोस्तों अब बजट प्राइज में वेक्यूम और मॉपिं में मिल जाएंगे जादा टाइम ना वेस्ट करते हुए सबसे पहले टॉप के वेक्यूम क्लीनर से ही शुरू कर देता हूँ तो नमबर वन पर है MI Robot Vacuum ये अपडेटिड वर्जिन वेक्यूम क्लीनर है जिसमें स्मार्ट फीचर्स के साथ-साथ मॉपिंग भी इंक्लूड कर दिया गया है इसमें 12 अलग-लग सेंसर्स लगे हैं जिसकी मदद से ये घर के हर कोने की सफाई कर देता है ये अबस्टेकल्स की मैपिंग स्टोर हो जाती है अप टू 10 मैप स्टोर करने का ऑप्शन है चाहे तो घर के अलावा ओफिस में भी ले जा सकते हैं और हां फर्स टाइम पे मैप करना जरूरी होता है पूरा कंट्रोल आपको मोबाइल एप पे ही मिल जाएगा तो बस बैटे हुए ही सफाई की टेंशन से चुटकारा मिल जाएगा बस करेक्ट मैप चूज कर लीजे और ये अपना काम शुरू कर देगा मोबाइल एप से वाइस कमांड भी दे सकते हैं इसके लिए वाइफाई से कनेट करके रखना होगा वाइफाई नहीं है तो डेली शेडियूल भी कर सकते हैं यह फ लेकिन इतनी जरूरत नहीं पड़ती आदे से एक घंटे तक में पूरा काम हो जाता है तब तक के लिए थोड़ा शोर भी बरदाश करना पड़ेगा मॉपिंग के लिए इसको ओपन करके वाटर टैंक में वाटर एड़ कर सकते हैं जब भी जरूरत पड़े 25,000 के परफेक् 27,000 रुपे लेकिन इस ब्रैंट को ग्लोबली सबसे ज़ादा पसंद किया गया है क्लीनिंग में एक्सपर्ट वल्ड का नंबर वन ये वैक्यूम क्लीनर अपना काम करने में माहिर है और क्यो ना हो भाई ये ब्रैंट यूएस मिलिटरी के लिए भी रॉबर्स बना चुका ह एनिवेज ये MI की तरह mapping नहीं करता बलकि इसके sensors खुदी area और dirt का idea लगा लेते हैं इसके लिए adaptive navigation का use करता है simple language में बताऊं तो ये randomly हर direction में घुमता रहेगा तो जब तक area पूरा cover ना हो जाए ये चलता रहता है adaptive navigation की वजए से इसको use करना भी easy रहता है ज्यादा complicated settings नहीं कर नहीं पड़ती बस simply mobile app से desired mode को select कर लें और इसका काम शुरू इसको wise commands दे के भी control कर सकते हैं और मज़े की बात इसमें default Google Assistant के साथ-साथ Alexa का भी support मिल जाएगा technical specification की बात करें तो इसमें sweeping और mopping दोनों options है 90 minutes का run time है और fast charging भी added advantage रहता है overall बढ़िया काम करता है किसी भी और robot vacuum cleaner से जो लोग new apartment में shift हुए हैं उनको ये जरूर buy करना चाहिए क्योंकि ये globally famous brand है तो long run में इसके लिए accessories भी online मिल जाती है इस brand के इंडिया में भी अच्छी presence है दो साल की warranty भी मिल रही है तो tension की कोई बात नहीं आगे बढ़ने से पहले वीडियो अच्छा लग रहा है तो एक price में बनाता है इसमें MI और Rumba दोनों के mixed features मिल जाते हैं इसका price है 24,000 रुपीज जो आता है mopping feature के साथ लेकिन इस brand का cheaper version 17,000 में भी मिल रहा है इसका link भी आपको description में मिल जाएगा लेकिन उसमें mopping option नहीं है धियान रहे prices up down हो सकते हैं अब इस version में mopping के साथ साथ section power भी powerful है जो की है 2000 PA का इसके mobile app में section power को कम जादा करने का option भी है और boost IQ mode पे ये ज़रूत पढ़ने पर automatically section up down करता रहता है तो ले देके सभी smart features हैं इसमें dustbin full हो जाए तो भी ये update कर देता है mobile app का user interface intuitive है जिसको use करना तो easy है ही बलकि cleaning history में जाके check कर सकते हैं किस area में cleaning हो चुकी है और किस area में cleaning pending है voice command से भी control कर सकते हैं दोनो Alexa और Google assistance है precise cleaning के लिए इसमें smart navigation system लगा है यानि एक area में बार बार नहीं जाएगा और overall floor को map करता रहेगा और एक खास बात कि इसका design slim है height कम होने की वज़े से ये bed के नीचे अराम से चला जाता है जिन लोगों को जादा शोर पसंद नहीं है उनके लिए भी ये vacuum cleaner best रहेगा क्योंकि powerful suction होने के बावजूत इसमें noise level सबसे कम है जी हाँ काफी silent है runtime standard 9,210 minutes का दिया है और आता है एक साल की warranty के साथ एक से भढ़कर एक vacuum cleaner आ रहे हैं दोस्तों अगला है Xiaomi की तरफ से VioMe Robot Vacuum SE इसकी खास बात है 2200 PA की strong suction जो सबसे powerful है बाकि ले दे के MI वाले सभी smart features तो मिलने वाले हैं एक बात मैं और बता देता हूँ कि इसके internal components better है जैसे कि battery लगी है Samsung की suction motor, air blower, chip वगेरा Japanese company से बौरो किया है reviews इसके बहुत बढ़िया है YouTube पे detail reviews भी मिल जाएंगे इसमें sweeping के साथ साथ mopping भी कर सकते हैं बाकि overall समझ लो MI vacuum cleaner ही है sensors भी सेम 12 दिये हैं और mobile app भी दोनों का एक ही है लेकिन क्योंकि इसमें hardware parts बढ़िया quality के दिये हैं तो price भी इसका थोड़ा MI से उपर है जो की है 26900 रुपीज और आता है एक साल की warranty के साथ Xiaomi की after sale service अच्छी है MI stores भी जगे जगे मिल जाएंगे आपको ज़रूर बाय करना चाहिए लिस्ट में last but not the least is Eureka Forbes vacuum cleaner ये vacuum cleaner बिलकुल देशी जुगार है क्योंकि इसमें wifi नहीं है और mobile app का जमिला नहीं है specially mom dad या घर में housewives को चलाने में कोई परिशानी नहीं होने वाली ये उन लोगों के लिए भी best option है जो ज़ादा invest नहीं करना चाहते इसका price सबसे कम है यानि 20,000 रुपीज ये control होता है remote controller के साथ इतना सस्ता होने के बावजूत इसमें दोनो sweeping और mopping features है यानि अब ladies को ज़ाड़ू पूची की tension नहीं होने वाली धियान रहे इसमें noise थोड़ी ज़ादा है लेकिन फिर भी बाई की चिक-चिक से तो कम ही है इसके 9 sensors proper काम करते हैं obstacles आने पर ये turn हो जाता है और सीडियों से गिरता नहीं है 90 minutes का backup भी more than enough है बैटरी कताम हो जाने पर ये automatically dock पे आ जाता है charging के लिए बागी traditional outdated design है तो basic काम सभी कर लेता है जो simple सफाई के लिए होने चाहिए अगर आपका budget कम है तो इस पे जरूर गौर कीजेगा Eureka Forbes की service में अच्छी पकड़ है और एक साल की warranty तो दे ही रहे हैं तो ये थे top quality vacuum cleaners at an affordable price range जैसा कि आपको पता ही है सभी के best buying links description में मिल जाते हैं अगर आपका कोई सवाल है तो instagram पर dm करके बेजी जग पूछ सकते हैं जाने से पहले वीडियो को like करके support कर दीजिए और वीडियो को end तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया अब मिलते हैं अगली टैक वीडियो में till then take care